चलो घर का काम तो खतम हो गया फोनी कर लेती हूं पता नहीं कहा रह गए जनाब आज फोनी नहीं किये अच्छा नास्ता किया अरे नहीं अभी करूँगा थोड़ी देर में अच्छा बताओ ना कब तक आओगे आप फिर से एक हफता यार लास्ट विग भी आप यही बोल रहे थे अगर जरूरी होती ना तो मेरे पास आ जाते है आप अच्छा मेरी बाते अब आपको किच-किच लगती है तो तुम बताओ ना मैं क्या करूँ मैं बोर हो जाती हूँ यहां पर कितना टीवी देखू यार अप जॉब भी नहीं करने देते मेरे को ठीक है पर मैं बोर हो जाती हूँ मैं भी क्या करूँ आप ही बताओ अच्छा तुम कहो तो तुम्हारी लिए मेरे पास एक सेजेशन है वो क्या तुम पहले तो टीशन पढ़ाती थी और अपने सुसाइटी में भी काफी तार बच्चे है हाँ यार आइडिया तो अच्छा है हाँ तो देर किस बात की स्टार्ट कर दो पर मैं यहाँ पे किसी को जानती भी तो नहीं हूना हाँ यह बात तो है मेरे पास अपने बच्चो को कौन बेजेगा अरे यार वो तुम्हारी सहली है ना रिचा वो तो काफी टाइम से यहाँ पे रेती है चलो आप नास्ता कर लो इतने में मैं रिचा से बात कर लेती हूँ हाँ ठीक है अच्छा ठीक है बेबी बाई लव यू विसे आइडिया तो अच्छा दिया इन्होंने एक काम करती हूँ रिचा को फोन करती हूँ हलो हलो कैसी है कमीनी मैं ठीक हूँ आज तूने कैसे याद किया तू बड़ा याद करती है मेरे को हमी तो याद करते हैं अच्छा सुन तुस्से एक काम था बोल मैं सोची हूँ बच्चो को ट्यूशन पढ़ाऊ तू जानती है किसी को बच्चो को ट्यूशन तुझे तेरे पती मान गए अरे उनका ही प्लैन है अरे वाँ ये तो बहुत अच्छी बात है तो एक काम कर सकती है न मेरे देवर को पढ़ा दे तुम्हारा देवर क्या बच्चा है अरे नहीं आर्ट ट्वेल्थ में है वो दो तीन बार फेल हो गया है न थोड़ा क्यों इतना नालायक है क्या पागल नालायक नहीं है थोड़ा हेल्थ इशू था थोड़ा फैमिली इशू हाँ पढ़ा दूंगी मुझे क्या दिक्कत है तो बता कब भेजू कभी भी भेज दे मैं तो फ्री रहती हूँ आजी पक्का हाँ भेज दे और क्या कर रही है वैसे मैं तो यार बोर होती रहती हूं घर पे तू अपनी सुना कुछ नहीं यार बस घर का काम वाम होते रहता है बाखी तेरे जिजु के साथ बीजी रहती हो तु बहुत लग्की है यार मेरे वाले को देख हमेशा बाहर होता है टाइम ही नहीं होता अच्छा वो सब छोड़ ये बता तू आकबर ये मुझसे मिलने हाँ हाँ जैसे तू रोजा जाती है मिलने एक काम कर तू अपने देवन को भेज़ दे ठीक है? हाँ मैं उसे भेज़ती हूँ ठीक है? ठेंक ये सो माच यार तूने मेरी बहुत बड़ी हेल्प कर दी आरे उल्टा तूने मेरी बहुत बड़ी टेंशन दूर कर दी मैं अटलीस घर पे बोर तो नहीं होंगी चल बाबाई चलो अच्छा है आज पहले दिन ही एक स्टूडेंट फाइनल हो गया इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है मेरे लिए कम से कम बोर तो नहीं होंगी ये साहिया कम से कम इसकी ट्वैल तो निकलेगी और बोल रही है पेमेंट भी नहीं लेगी अच्छा है आज ही भेज़ देते हैं अपने देवर को इसके पास अरे यार उसके आने से पहले पहले मैं घर का सारा काम कम्प्लीट कर लेती हूं नमस्ते भावी नमस्ते आप कौन रिचा भावी से बात हुई थी अच्छा तुम रिचा की देवरो जी जी आओ अरे खड़े क्यूं हो बैठो ना क्या नामे तुम्हारा रोहित अच्छा रोहित तुम ट्वेल्थ में दो बार फेल हुए हो ना हाँ वो कुछ हेल्थ इशु था और बीमार था इसे लिए अच्छा चलो कोई नहीं बुक दिखाओ अपनी क्या प्रेक्टिस की है अब तक आपको तो सच में बहुत प्रेक्टिस की ज़रूरत है जी पर टेंशन मतलो इस बार तुम पास हो जाओगे ठीक है दूसरी बुक दिखाईए पेंदो तो आज पहले चैप्टर से सुरू करते है ठीक है अजब कमें। झाल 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 ठीक है अब आप समझ गए ना जी ठीक है जो सब मैंने आपको आज लिखके दिया है आपको कल करके लाना है पका और मैं चेक करूंगी ठीक है? ओके चलो अब जाओ ठेंक्यू बाभी कल इस टाइम पर आना है ना? हाँ जी ठीक है हाँ चलो फाइनली आज से कोचिंग स्टार्ट तो हुई काम करती हूँ खुशखबरी उनको देती हूँ एक काम करती हूँ उनको खुशखबरी देती हूँ कि आज से क्लासिस चालू हो गई हाँ बेबी बिजी हो क्या? अरे ने ने बस अभी फ्री हूँ बोलो क्या हूँ? आपको एक खुशखबरी देनी थी खुशखबरी? वाँ ये तो अच्छी बात है चलो बताओ पताए आज से मेरी क्लासिस चालू हो गई है अरे वाँ पहले दिन ही स्टूड़न्ट हाँ एक ही आया है अभी तो अच्छा अच्छा और कौन सी क्लास में बढ़ता है वो? 12th क्लास में 12th क्लास में तो बच्चा थोड़ी ना है यंग लड़का होगा? हाँ, यंग तो है अरे अपनी रिचा का ही तो देवर है यार बात वो नहीं है तुम ही एक बात सोचो मेरी गहर मुझूद्गी में अगर कोई यंग लड़का घर पे आता है तो पड़ोसी क्या सोचेंगे? कभी सोचा तुमने? लोगों को छोड़िये, आप क्या सोचते हो ये बताओ अरे यार मैं कुछ नहीं सोचता समझो मेरी बात को पड़ोसी क्या बोलेंगे? बोलने दो पड़ोसीों को मैं यहाँ पे अकेली रहती हूँ कोई पड़ोसी देखने आता है कि मैं जिन्दा हो या मर गई? अरे पर एक बार सोच के देखो कोई जवान लड़का घर पे आता है तो हम किसी का मूँ तो नहीं बंद कर सकते ना? क्या आपको मुझे पर ट्रस्ट नहीं है? मुझे तुम पे बहुत ट्रस्टे लेकिन सिर्वी मुझे कुछ नहीं सुना अगर आप बोलोगे तो मैं ट्यूशन बंद कर दूँगी अरे नहीं यार मैं ट्यूशन बंद करने के लिए कहा बोल रहा है तुम्हें बस मेरे माइंड में था तो मैंने एक सजेशन दिया तुम्हें बाकी अगर तुम्हें कोई प्रोब्लम ना हो तो तुम बढ़ा सकती हो नहीं यार मुझे अच्छा लगा शरीफ लड़का है वो अहां ठीक है बट बस थोड़ा सा ध्यान रखना ठीक है? हाँ हाँ चिंता मत करो मैं ध्यान रखूंगी और चिंता मत करो मुझे तुम पे पूरा बरुसा है मैं तो बस ऐसी दिमाग में था इसलिए एक बात बोलू? हाँ बोलू? बहुत याद आती है आपकी अरे डॉन्ट वरी इस हफते पक्का आजाओंगा इस हफते पक्का ना? हाँ हाँ शौँ आओगे ना? अरे हाँ हाँ पक्का आओँगा ठीक है चलो अब रखता हूँ हाँ बाई ओके बाई ठीक है पडोसी क्या सोचेंगे? माई फूट कोई पूछने भी आता है कि मैं जिन्दा हूँ के नहीं जवान लड़का रोजगर पे आएगा ये भी पता नहीं कैसी कैसी बाते करते हैं कभी-कभी मुझे किसी से कोई फरक ने पड़ता, बात खतम अच्छा लड़का है, रिचा का देवर है, तो क्या दिक्कत है? मैं भी नकिन बातों में पड़ गई देंगर प्राओ कोई नहीं जवान देवर गई झाल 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 तुम्हारा ध्यान पढ़ाई पे है भी के नहीं। ध्यान का है तुम्हारा। भावी वो एगलास पानी मिलेगा क्या। हाँ ठीक है रुको लाती हूँ। कितने प्यारी लग रही है ना भावी। और कल भी कितना सस्दच की बेठी थी। ये मुझे पढ़ा रही है या ये मुझे घुमा रही है। एसा तो नहीं है कि अपने मन में ही मन में वो मुझे चाहने लगी हो। हो भी सकता है आज की डेट में सब नौर्मल है। टाइम पे पत्ती का प्यार नहीं मिल पारा होगा। जरूरत तो उनको भी होगे ना किसी मर्त की। इजहार करू क्या। पर कही ये घुसा हो गई और भावी को बता दी तो। और अगर कही इनके दिल में सच में कुछ चल रहा हो तो। एक ट्राइ तो बनता है यार। इतनी सुन्दर है ये मोका क्यू जाने दू। जो होगा देखा जाएगा। एक बार ट्राइ करता हो। अरे रोहित तुम। मैं ला रही हूना पानी। आपसे एक बात बोलनी थे भाभी। हाँ बोलो। आप बहुत सुन्दर है। अपनी हद में रहो रोहित। मैं आपसे बहुत प्यार करता हूँ। क्या बकवास कर रहा है। तु अगर रिचा का देवर नहीं होता न तो अभी धक्के मार के निकालती तुझे। अरे भाभी जी। आपको मेरा प्यार नहीं दिखता। बकवास बन कर अपनी। तु ऐसे नहीं मानेगा। यह पकड़ और निकल यहां से। पर भाभी एक बार तो समझो आप मेरी बात। मुझे कुछ नहीं सुनना और समझना निकल यहां से। आया बड़ा प्यार करने वाला। क्या हो गया आजकल के बच्चों को। मतलब मैं उसकी टीचर हूँ। शरम भी नहीं आई उसको बोलते हुए। और भाभी से ब्यार हो गया। यह भी कैसे है आजकल के बच्चे। सही कहते थे वो। किसी का भरोसा नहीं किया जा सकता। रिच्चा की बच्ची को तो मैं बाद में बताऊंगी। पर उनको क्या बोलू। उनको तो बोल भी नहीं सकती कुछ। वो बोलेंगे पहने ही मैंने मना किया था। पर बताना तो पड़ेगा ना। आज के बाद नहीं पढ़ाना मुझे किसी को भी। मैं अकेले ही खुश हूँ। जी दे के खुश हूँ। अच्छा सुनो आपना सही बोल रहे थे। वही ट्यूशन ना पढ़ाने के मामले में। मैंने ना ट्यूशन पढ़ाने से मना कर दिया उस लड़के को। अरे क्यों क्यों असब ठीक है। हाँ हाँ सब ठीक है। बस मैंने सोचा जो तुमने बोला उस बारे में। मैंने बोला था? कुल से वाली बात? अरे वही जो आप बोलने ही रहे थे। कि जवान लड़का आपके पीछे से रोज रोज घर पे आये तो अच्छा नहीं लगता। लोग बात बनाएंगे। तो मैंने उस बारे में सोचा। तो इसलिए मैंने उसको मना कर दिया। अब हमेशा सही कहते हो पते है। इसे मुझे बहुत अच्छा लगा जो तुमने मेरी बात मानी है और उस पर गोर किया। चलो चलो, कब आओगे अब ये बताओ। अरे बोला ना, इस अब ते आजाऊँगा मैं। पक्का ना? अरे हाँ बाबा पक्का और तुमने मेरे बात मानी है तो इस बार तो आना ही पड़ेगा मुझे मैं इंतिजार करूँगी तुम्हारा बाई लव यू इस रोहित के बच्चे को तो ऐसे नहीं छोड़ूँगी पहले जाके रीचा से बात करती हूँ